आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कच्चे नारियल की बिना झंझट वाली बहुत ही टेस्टी मिठाई। रक्षाबंधन पर आप ज़रूर बनाइए, झंझट नहीं है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसके लिए मैंने एक कच्चा नारियल लिया है, जिसको छील करके उसकी गिरी को अलग कर लिया है। अब इस गिरी का हम छिलका नहीं उतारने वाले। मैंने बहुत से वीडियोज़ देखे हैं, सभी लोग कहते हैं छिलका उतार कर बताइए, बट मैं कहती हूँ आपको छिलका उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि छिलका बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और ऊपर से इससे मिठाई बनती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आपको बिलीव नहीं होगा कि हम इतनी टेस्टी मिठाई इससे बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमने इसको मिक्सी में डाल करके अच्छे से पीस लिया है। तो आप देख सकते हैं हमने पूरे छिलके सहित पीसा है और इसके कलर में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया है। अब अलग बोल में हम लेंगे एक कप मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर ये मिठाई मिल्क पाउडर से बनाएंगे। मिल्क पाउडर मावा का काम करता है, इससे आपकी मिठाई में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप से थोड़ा सा कम ही हमने ली है मलाई, और मलाई नहीं है तो मलाई को आप स्किप कर दीजिएगा। अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो मलाई का आप ज़्यादा इस्तेमाल करिएगा, करीब एक कप मलाई ले लीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो थोड़ा थोड़ा करके आपको दूध डालना है और मिल्क पाउडर मलाई को अच्छे से आपको घोल लेना है। तो लीजिए तैयार है हमारा मावेदार मिल्क पाउडर। ये पूरा आपको मावा का फ्लेवर देगा। आप चाहे तो इसकी जगह पर कंडेंस मिल्क का यूज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। यहाँ पर मैंने एक ट्रे ली है और इसमें सबसे पहले तो हम घी डाल करके अच्छे से इसकी ग्रीसिंग कर लेते हैं, ताकि जब हम मिठाई बनाएं तो वो उस टाइम हमें देर ना लगे। तो पहले से ही ये काम कर लीजिएगा। और इसमें हम एक बटर पेपर बिछा लेते हैं। वैसे बटर पेपर की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर है तो इस तरह से लगा दीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बटर पेपर के ऊपर भी हम इस तरह से थोड़ा सा घी लगा देंगे। और अब यहाँ पर गैस में मैंने रखी है कढ़ाई, और कढ़ाई में हम डालेंगे दो छोटी चम्मच शुद्ध देसी घी। बस इतने ही घी की हमें ज़रूरत है। और इसमें हम डालेंगे जो हमने नारियल पीस करके रखा हुआ था ना, कच्चे नारियल को, उसको हम डाल देंगे। और अब हम इस नारियल को घी में लो टू मीडियम फ्लेम पर लगभग दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। इससे जो नारियल है उसका कच्चापन खत्म हो जाएगा और बहुत बढ़िया सी भीनी भीनी सी खुशबू आने लगेगी। तो बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है कि इसका कलर चेंज हो जाए, बिल्कुल दो तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो लीजिए हमने नारियल को खूब अच्छे से भून लिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से खुशबू आने लगी है। तो चलिए अब हम इसमें डालेंगे जो हमने मिल्क पाउडर का घोल बना करके रखा हुआ था ना, हम उसको डाल देते हैं। अब हम मिल्क पाउडर को और नारियल को दोनों को ही अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पर आपको गैस की फ्लेम को रखना है लो टू मीडियम, और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाएंगे। तो मिल्क पाउडर की वजह से ये काफ़ी जल्दी ड्राई होना शुरू हो जाता है और लगभग दो मिनट ही लगेंगे और ये जो है ड्राई होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही आपको लगने लगे कि ये ड्राई हो चुका है पहले से, ये देखिए कुछ इस तरह से हो गया है, तब हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर मैंने थोड़े से केसर के धागों को लिया था, आठ दस केसर को, और दूध में अच्छे से मिक्स कर लिया था ताकि इसका थोड़ा सा कलर चेंज आए और केसरी फ्लेवर आ जाए। और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। ये दोनों चीज़ें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इनको स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है कि आप इनको डालें। तो इसको फटाफट से हम मिक्स कर देते हैं। तो लीजिए हमने इसको मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पर मैं एक कप चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आप मीठा पसंद करते हो। तो हम जैसे ही चीनी डालेंगे तो ये थोड़ा सा फिर से ढीला पड़ जाएगा, यानी कि चीनी जब मेल्ट होगी तो ये फिर से थोड़ा सा गीला सा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये फिर से थोड़ा सा गीला हो गया है और अब हम इसको फिर से लगातार उसी स्टेज तक पकाएंगे जब तक कि ये फिर से ड्राई नहीं हो जाता और कढ़ाई का तल छोड़ना शुरू नहीं कर देता। तो इस मिठाई को टोटल इस समय पकने में पाँच से छः मिनट का समय लग जाता है और ये बन करके तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं ये एकदम ड्राई हो गया है, इसने कढ़ाई का तल छोड़ दिया है और आप इस देखिए कितनी बढ़िया इसमें शाइन आ गई है, क्योंकि कोकोनट में अपना एक ऑयल होता है जो कि वो रिलीज़ हो जाता है, चाहे वो कच्चा हो या पका हुआ नारियल हो। और इसमें हमने थोड़ा सा घी भी पहले मिलाया हुआ था। तो बस जैसे ही आपको लगने लगे कि बिल्कुल कढ़ाई से चिपक नहीं रहा है, इसने तल अलग कर लिया है, तो बस गैस को कर दीजिए बंद और फटाफट से हम अपनी ट्रे में इसको फैला लेते हैं। आप किसी भी थाली में भी फैला सकते हैं और टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल बटर पेपर की ज़रूरत नहीं है, मैंने सिर्फ लगा दिया है। और अब हम इसको फटाफट से अच्छे से इसको फैलाते हुए शेप दे देंगे। तो लीजिए मैंने इसको बढ़िया शेप दे दिया है और अब आप इसको मन मुताबिक शेप में कट कर सकते हैं। तो ऊपर से मैं फ़िलहाल थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और सजा देती हूँ ताकि देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो गाइस ये मिठाई सबसे बेस्ट होती है, सबसे ज़्यादा टेस्टी होती है। तो आप चाहे तो रक्षाबंधन पर अपने भाई के लिए ये मिठाई ज़रूर बना सकते हैं, झटपट से बन करके तैयार हो जाती है। तो लीजिए हमने इसको अब सेट होने के लिए लगभग हम 10 से 15 मिनट के लिए इसको रख देंगे। आप जल्दी है तो आप फ्रिज में भी इसको रख सकते हैं। तो लीजिए लगभग 15 मिनट हो चुके हैं और जो मिठाई हमारी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो चलिए फटाफट से हम इसको काट लेते हैं। आप चाहे तो, तो इसके लड्डू भी बना सकते थे, आप चाहे तो इसको गोल शेप दे करके पेड़ा का रूप भी दे सकते थे, जैसा आपका मन हो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। फिलहाल मैंने इसको बर्फ़ी के पीस में कट कर लिया है। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही बढ़िया ताजे nariyal ki burfi, बहुत टेस्टी लगती है। बस आप इसको साइड से थोड़ा सा शेप देते हुए एक सा कर लीजिएगा तो और भी बढ़िया इसका परफेक्ट शेप आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें इस तरह से ताजे nariyal ki burfi बना करके, आपके भाई को बहुत पसंद आएगी और आपको भी बहुत अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।